सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? होप you guys आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों आ गया है संडे, वक्त होता है हैशटैग askev का, जिसमें कि आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड सवालों के हम आंसर देते हैं। और इस हफ्ते की कुछ नई नई ईवी अपडेट्स भी हैं जो कि मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं। तो चलिए वीडियो start कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले न्यूज की बात करें तो यहाँ पर Okinawa, Hero Electric, Greaves Electric, Revolt Motor, Bangalore India जैसी काफी सारी कंपनीज हैं जिनकी सब्सिडी गवर्नमेंट ने पिछले काफी साल से रोकी हुई है। और सरकार ने अब इनको बोल दिया है कि वो करीब करीब यहाँ पर 60 मिलियन डॉलर यानी कि 500 करोड़ रुपीस वापस भी करेंगे, जो कि इनको सरकार ने सब्सिडी के रूप में काफी पहले दिया था। क्योंकि इन्होंने अभी तक जितने भी इलेक्ट्रिक scooter अपने बेचे हैं ना, वो सभी चाइना से पार्ट मंगवा मंगवा कर यहाँ पर सेल किए हैं, जो कि सब्सिडी के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पर गलत है। तो यहाँ पर इन सभी कंपनियों का ना भाई दिवाला निकलने वाला है काफी ज्यादा। तो अब अगर आप इनमें से किसी भी कंपनी का कोई भी इलेक्ट्रिक scooter या इलेक्ट्रिक बाइक वगैरह बाय करने का सोच रहे हैं तो प्लीज थोड़ा सा ध्यान से लेना। नेक्स्ट दोस्तों, अब एथर कंपनी नेपाल जा रही है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर अपना Ather 450 scooter को नेपाल में सेल करने वाली है कंपनी। वहीं कंपनी ने जब अपने सोशल मीडिया हैंडल पर ये पोस्ट डाला ना, तो उसके कमेंट मैंने यहाँ पर रीड किए और यहाँ पर काफी ज्यादा लोगों ने कंप्लेंट की हुई है कि भाई पहले यहाँ पर सर्विस ठीक कर लो फिर अदर कंट्री में जाना, यहाँ पर सर्विस बेकार दी गई है, बेल्ट ड्राइव सिस्टम है इनका बिल्कुल ही बेकार है क्योंकि वो ओपन है और इनके बेल्ट में काफी ज्यादा नॉइज वगैरह भी आती है। तो इस तरीके के कमेंट यहाँ पर देखने को मिल रहे थे, जिससे कि ये पता चल जाता है कि यहाँ पर ओला ही नहीं एथर के भी कस्टमर काफी ज्यादा परेशान है सर्विस को लेकर, जो कि लास्ट ev sunday news में मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर सरकार को जरूर से इन्वॉल्व होना चाहिए आफ्टर सेल सर्विस के मामले में। नेक्स्ट एथर की तरफ से एक और काफी बड़ा अपडेट आ रहा है, जिसमें कि अभी कुछ कस्टमर को ये इस तरीके का बग देखने को मिला है उनके डिस्प्ले पर, जो कि एथर ने यहाँ पर अनाउंसमेंट कर दी है कि इसको रीसेट करके ठीक किया जा सकता है। तो आप अपना scooter रीसेट कर लेना एक बार और ये बग यहाँ पर ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट Ather Scooter ने अपने चार्जर रिफंड के लिए एक और अपडेट दे दिया है, जिसमें कि आप इनकी मोबाइल ऐप पर फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं या फिर इनकी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आप इनसे डिस्कस कर सकते हैं कि आपके जो चार्जर का रिफंड है वो कैसे कैसे यहाँ पर प्रोसेस किया जाएगा। बाकी जब तक आप अपनी डिटेल नहीं सबमिट करवाएंगे जब तक आपका चार्जर का रिफंड प्रोसेस नहीं होगा। नाउ अब आ जाते हैं ओला इलेक्ट्रिक की न्यूज पर। तो दोस्तों इस हफ्ते की सबसे बड़ी न्यूज निकल कर रही है ओला इलेक्ट्रिक की तरफ से। ओला इलेक्ट्रिक ने अपने ola S1 pro gen 2 model की delivery start कर दी है। जी हाँ दोस्तों, ये scooter बेंगलुरु में सबसे पहले डिलीवर करवाया गया है और अब ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ बेंगलुरु में डिलीवर होगा, अब कंपनी यहाँ पर 100 city में और इनकी delivery start करने वाली है ola S1 Pro Gen 2 की। तो ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर तक ना आपको काफी सारी सिटीज में इनकी delivery देखने को मिल जाएगी, जो कि काफी अच्छी बात है। वैसे आप में से कितने लोगों ने ola S1 Pro Gen 2 book किया हुआ है, कमेंट करके जरूर से बताना। नेक्स्ट अब move os 4 beta का जो सॉफ्टवेयर है ना वो काफी लोगों तक मिल चुका है, काफी लोगों को यहाँ पर रोल आउट हो चुका है, मुझे भी यहाँ पर मिल चुका है। इसमें काफी कमाल कमाल के फीचर है, जैसे कि auto turn off indicator, general right, tamper alert वगैरह, ऐसे काफी सारे फीचर हैं जो कि काफी ज्यादा यूजफुल है डेली यूज में। वैसे move os 4 की अगर फुल डिटेल वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो कल ही हमने इसका वीडियो अपलोड किया था, वो वीडियो आप जरूर से चेकआउट करना, लिंक आपको ऊपर कार्ड में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा काफी सारे लोग अभी परेशान है ओला S1 वाले, जिनके पास में 3 किलोवाट आवर बैटरी पैक वाला मॉडल था, वो अब काफी ज्यादा परेशान है कि उनको क्रूज कंट्रोल देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, हिल होल्ड देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो जितने भी ओला S1 वालों को अभी तक move os 4 का अपडेट मिला है ना, उनको ये दोनों ही फीचर नहीं मिले हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी तक तो नहीं मिले हैं, बट कंपनी का कहना है कि क्रूज कंट्रोल शायद से देखने को मिल सकता है जो कि स्टेबल वर्जन में हमें देखने को मिलेगा। बाकी देखते हैं कि स्टेबल वर्जन में क्या कुछ एक्चुअली में फीचर हमें देखने को मिलते हैं मोस फोर में। नेक्स्ट दोस्तों ola Scooter की हिमाचल में एक आर्मी राइड हो रही थी, जो कि मैंने पहले भी आपको बताया था, जिसमें कि कंपनी अपने Ola S one pro gen two को लेकर गई हुई है। और यहाँ पर ये सभी राइडर इस scooter की परफॉर्मेंस से काफी ज्यादा इंप्रेस है। वहीं इन scooter को चार्ज करने के लिए कंपनी एक अलग चार्जर का इस्तेमाल कर रही है, जो कि आप देख सकते हैं ये एक फास्ट चार्जर है। हालांकि ये देखने में तो बिल्कुल जो नॉर्मल होम चार्जर है उसी की तरह लग रहा है, बट इसका जो कलर है ना वो ब्लैक है। और यहाँ पर वीडियो में बताया जा रहा है कि ये एक पोर्टेबल हाइपर चार्जर है, जो कि ola S1 Pro को एक से डेढ़ घंटे में zero to eighty percent charge कर देगा। बाकी ये चार्जर अभी तक सेल के लिए नहीं है, ये सिर्फ इनके कंपनी के बंदे ही इसको यूज कर रहे हैं। नाउ नेक्स्ट बात कर लेते हैं हीरो की विदा इलेक्ट्रिक scooter की। ये scooter ना भाई कभी ट्विटर पर, कभी इंस्टाग्राम पर, कभी यूट्यूब पर यहाँ पर एड्स काफी ज्यादा चला रखी है कंपनी ने, क्योंकि इस scooter पर अब ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज का डिस्काउंट मिल रहा है। अब ये ट्वेंटी वन थाउजेंड का डिस्काउंट आपको कैसे मिलेगा? अमेजन पर यहाँ पर ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल चल रहा है, फ्लिपकार्ट पर भी सेल चल रहा है, तो दोनों ही जगह पर आपको इस scooter की सेल देखने को मिल जाएगी, जहां पर आपको काफी सारे बैंक ऑफर देखने को मिलेंगे। तो जाओ जाकर देखो आपको कौन सा बैंक का यहाँ पर ऑफर मिल रहा है, और वहां से जाकर आप इस scooter को अगर परचेज करेंगे तो आपको काफी अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट दोस्तों rivot motors कंपनी के बारे में तो आप जानती हैं, इन्होंने अब सभी को यहाँ पर इन्विटेशन देना start कर दिया है, जो कि कुछ इस तरीके का इन्विटेशन है जो कि काफी अच्छा है। यहाँ पर बैटरी का यहाँ मॉड्यूल बनाया गया है इसके इन्विटेशन में, जहां पर ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को ये अपना एन एक्स हंड्रेड लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें कि हमें टू एट्टी किलोमीटर की रेंज देखने को मिलेगी। बाकी देखते हैं इसके अलावा इसमें और भी काफी सारे कमाल कमाल के फीचर मिलने वाले हैं, जो कि ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूं, तो वो वीडियो आप जरूर से चेकआउट करना, लिंक आपको ऊपर कार्ड में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा इसमें एक्चुअल में कितनी प्राइस होगी, क्या कुछ होगा, सब कुछ ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर को पता चल जाएगा। तो ये तो होगा दोस्तों इस हफ्ते की EV News. नाउ अब बात कर लेते हैं आपके पूछे गए सवालों की। तो सबसे पहले क्वेश्चन लेते हैं यहाँ पर गेमिंग विथ समीर पूछते हैं, भाई मेरा इंस्टॉलेशन के बीच में फेल्ड हो गया है, अब लॉक हो गया है, खुल भी नहीं रहा है, तीन दिन से ओला की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है। तो move os 4 update करने वालों के लिए ना ये काफी ज्यादा प्रॉब्लम चल रही है। अभी कुछ कुछ लोगों के यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो भाई अगर इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है ना आपके साथ में, तो कस्टमर केयर के अलावा आपके पास में कोई भी ऑप्शन नहीं बचता। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं, रेंज बढ़ी है क्या? तो हाँ, रेंज मुझे यहाँ पर लग रही है कि इंक्रीज हुई है, क्योंकि इसकी जो बैटरी ना वो कम डाउन हो रही है और यहाँ पर तो रेंज फिर इसकी बढ़ी जाएगी। बाकी इसके अगर एक्चुअल रेंज टेस्ट आपको चाहिए कि नॉर्मल में स्पोर्ट में कितनी कितनी निकाल कर दे रही है अभी scooter, तो कमेंट करके जरूर से बता। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, bro where is geo fencing? तो जियो फेंसिंग भाई मिल चुका है, बट मेरे में यहाँ पर काम नहीं कर रहा है। काफी सारे फीचर हैं जो कि मेरे move os 4 में काम नहीं कर रहे हैं, बट काफी लोगों को move os 4 में जियो फेंसिंग मिल चुका है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, दिवाली पर कोई ऑफर आएगा क्या 2023 में? तो दिवाली पर डेफिनेटली आपको ओला क्या सभी इलेक्ट्रिक scooter पर ऑफर देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, S one, S one hill hold cruise control नहीं मिला। तो s1 में भाई काफी ज्यादा कंफ्यूजन बनी हुई है कि हिल होल्ड और क्रूज कंट्रोल मिलेगा या नहीं मिलेगा। अभी थोड़ा सा वेट करो, क्योंकि इसका स्टेबल वर्जन रोल आउट होने वाला है, उसके बाद कंफर्म हो जाएगा कि कौन कौन से फीचर आपको इसमें मिलने वाले हैं और कौन कौन से नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं, move os थर्ड और move os 4 में क्या डिफरेंस है? तो भाई डिफरेंस काफी सारे हैं। यहाँ पर ऑटो टर्न ऑफ इंडिकेटर है, क्रूज कंट्रोल है, टेम्पर्ड अलर्ट है, तो ऐसे 15 प्लस फीचर हैं जो कि आपको देखने को मिलेंगे, जो कि ऑलरेडी मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, भाई मेरे में तो हिल होल्ड नहीं आया है, मेरा मूव फोर है, फिर भी क्या करूँ बताओ प्लीज। तो हिल होल्ड का फीचर, डिसेंट होल्ड का फीचर काफी सारे लोगों को अभी नहीं मिला है। मुझे जैसे कि हिल होल्ड का फीचर मिल मिल चुका है मेरे scooter में, बट स्लोप डाउन वाला फीचर अभी भी एक्टिव नहीं हुआ है। तो काफी सारे लोगों को यहाँ पर ठीक से फीचर इसके नहीं मिले हैं क्योंकि ये एक बीटा फेज में है। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, आज move os 4 अपडेट किया है बट उसके बाद मेरी ola s1 Pro की स्क्रीन बिल्कुल डेड हो गई है, scooter कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है। तो इस तरीके की प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिल सकती है अगर आप रेगुलर यूज करते हैं ना, उसके अलावा आपके पास में कोई भी और ऑप्शन नहीं है scooter का या बाइक का, तो आप इसका बीटा वर्जन बिल्कुल डाउनलोड मत करना क्योंकि इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, इसलिए स्टेबल वर्जन का वेट करना। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, ऋतिक कौशिक पूछते हैं, सर मेरे में move os 4 तो आ गया है लेकिन मैं मेन स्टैंड का काम नहीं कर रहा था, तो मैंने सर्विस सेंटर चला गया, पता चला कि सर मेरा वीसीओ खराब हो गया है, तो उन्होंने चेंज कर दिया और move os 4 ढंग से काम नहीं कर रहा है। तो move os 4 भाई ये बीटा सॉफ्टवेयर है, इसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है, तो इसमें कुछ ना कुछ ग्लिचेस तो जरूर से देखने को मिलेंगे क्योंकि ये टेस्टिंग के पर्पज से यहाँ पर रोल आउट किया गया है, बट इसके स्टेबल वर्जन में शायद से ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को ना मिले तो भाई ज़्यादा सही रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट ले लेते हैं, how to set charge limit. तो चार्ज लिमिट आप सिर्फ यहाँ पर हाइपर चार्जिंग में सेट कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको दिखाया था। जब आपका scooter बिल्कुल ही कम बैटरी में अगर जाएगा तो वहां पर आप 50, 60 और मैक्सिमम 70% तक इसकी चार्जिंग लिमिट कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, भाई मेरे scooter में अपडेट के बाद में जो साइड में टॉर्क और पावर फिगर जो दिखाता है वो सिर्फ CO2 में अटक गया है, तो आ, शायद से अटक गया है या पता नहीं है, उसको थोड़ा सा लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो शायद से आपका चल जाएगा। दोनों साइड में ऐसे ही होता है, लॉन्ग प्रेस करके रखोगे तो आपका वो चेंज होने लग जाता है, या फिर आप वेट करो इसके नेक्स्ट अपडेट का, उसके बाद में ये ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर एक और कमेंट लेते हैं, please do exclusive video on proximity lock and unlock configuration working condition in move OS 4। तो इस वीडियो के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा क्योंकि इसका प्रॉक्सिमिटी अनलॉक है ना भाई, अभी भी काफी लोगों के scooter में ठीक से काम नहीं कर रहा है, मेरे scooter में खुद से ठीक से काम नहीं करता है, तो इसका स्टेबल वर्जन जब आ जाएगा ना move os 4 का, तब इसका प्रॉक्सिमिटी अनलॉक का एक बार वीडियो प्रॉपर लेकर आएंगे। तो ये हो गई दोस्तों इस हफ्ते के आपके पूछे गए ईवी से रिलेटेड सवाल और हमारी EV News. होप ये वीडियो आप लोगों को जरूर से अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे कोई ऐसी नई वीडियो में, तो तब तक के लिए stay safe and safe ride.